गाजियाबाद के विजयनगर की रेलवे सैन कालोनी में महिला को नशीला पदार्थ देकर घर से गहने लूटने की घटना फर्जी निकली। पुलिस ने तीसरे दिन ही मामले का पर्दाफाश कर शिकायतकर्ता की पुत्रवधू व उसकी मां समेत चार को गिरफ्तार किया है। मंगलवार देर रात एसपी सिटी प्रथम निपुण अग्रवाल ने प्रेसवार्ता कर बताया कि महिला की मां लॉटरी लगाती थी। लॉटरी में 25 लाख रुपए जीतने की चाहत में बेटी ने अपनी मां को गहने देकर लूट की कहानी बता दी। सीओ प्रथम अभय कुमार मिश्र ने बताया कि गिरफ्तार आरोपित रेलवे सैन कालोनी निवासी पूजा, हाथरस निवासी उसकी मां राजकुमारी, वैन चालक विनोद और सुनार गजेंद्र को गिरफ्तार किया है। इनसे गहने व नकदी बरामद हुई है। पूजा के ससुर Narendra kumar ने रविवार शाम Vijaya Nagar थाने में रिपोर्ट दर्ज कराई थी। उनके मुताबिक परिवार के सभी लोग रविवार को बाहर गए थे। घर पर बड़े बेटे सुधीर की पत्नी पूजा थी। उनके लौटने पर पूजा बेहोश मिली थी। अस्पताल ले जाने पर पूजा ने बताया था कि दो लोग पानी पीने के बहाने घर पर आए और उसे नशीला पदार्थ देकर घर से लाखों रुपए के गहने और ढाई लाख रुपए लूट ले गए। पुलिस के मुताबिक पूजा की मां लॉटरी लगाती थी। करीब सैंतीस हजार रुपए बेटे व अन्य रिश्तेदारों से वो उधार ले चुकी थी। कुछ दिन पहले उसने बेटी पूजा से संपर्क कर कहा कि जल्द ही उसकी लॉटरी निकल आएगी, इसमें उसे 25 लाख रुपए मिलेंगे। मां के कहने पर पूजा तैयार हो गई। राजकुमारी विनोद के साथ रविवार को उस समय पूजा के घर पहुंची जब वह घर पर अकेली थी। पुलिस के मुताबिक पूजा ने रुपए और गहने भरकर मां को बैग दे दिया। इनमें से कुछ गहने सुनार गजेंद्र को बेच दिए। वहीं स्वजन के घर पहुंचने पर पूजा ने बेहोशी का नाटक किया और फिर बाद में लूट की कहानी बता दी। पुलिस अधिकारियों के मुताबिक सीसीटीवी कैमरों की फुटेज और आसपास के व्यक्तियों से पूछताछ के आधार पर मामले का पर्दाफाश किया गया है। SANSANI of INDIA team.
अगर आप क्राइम वीडियो देखने के शौकीन हैं और अपने आसपास होने वाले क्राइम से अपडेट रहना चाहते हो तो तुरंत हमारे SANSANI of India YouTube channel को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।